मोहन थाल मेरी फेवरिट मिठाईों में से एक है हमारे यहां गुजरात में शादियों में और कोई मिठाई बने ना बने लेकिन मोहन थाल वो तो ज़रूर बनता है अगर आपने मोहन थाल नहीं खिलाया तो सारे लोग आपको बहुत दिनों तक ताना मारते रहते हैं कि आपने मोहन थाल नहीं खिलाया तो चलिए आज बनाते हैं मोहन थाल मोहनधाल एक ऐसी मिठाई है जिसे बनाने से सब ड़ते हैं क्योंकि ये किसी किसी का ही perfect बनता है सब लोगों से ये perfect नहीं बनता है तो मुझे भी बहुत डल लग रहा था क्योंकि मैं भी आज first time बना रहे हूँ तो देखते हैं कैसा बनता है तो यहाँ पे मौंधार मलाने के लिए मैंने ले लिया है बेसन तो यह जो दरदरा वाला बेसन आता है मतलब के जो चने का आठा आता है दरदरा वाला वो हमें लेना है आप बारिक वाला भी ले सकते हो लेकिन दर्दरा वाला लोगे तो रिजल्ट पहुत ही बढ़ी आएगा तो यहाँ पे मैंने दो कप भर के चनी का दर्दरा अटा ले लिया है और एक छोटी कटोरी ले लिया है उसमें मैंने दो टेबल स्पून भर के गी डाल दिया है और दो टेबल स्पून भर के दूड डाल दिया है इसे हमें गरम करना है इसे हमें जादा गरम नहीं करना है इसे हमें खाली गुनगुना करना है लेकिन मैं कुछ काम करने चली गी तो गलती से यह जादा गरम हो गया तो इसे मुझे ठंडा करना पड़ा तो इसे room temperature पे आने के बाद मैंने यह जो आटा है उसके अंदर add कर लिया है और इस तरह चम्मस से अच्छे से mix कर लिया है और अब मैं इसे हाथों से mix करूँगी क्योंकि यह जो गी और दूद है वो आटे में अच्छे से mix हो जाना चाहिए तो आप इस तरह हाथों से अच्छे से mix करोगे तो बरापर से यह दूद और गी आटे में अच्छे से mix हो जाएगा और अब हाथों से इस तरह दबाते हुए हमें इसे set कर लेना है इस process को हम गुजराती में धाबा देना बोलते हैं तो आटे को मैंने धाबा दे दिया है और अब इसे हमें 15-20 मिनिट के लिए छोड़ देना है 15-20 मिनिट के बाद हम देखेंगे तो आटे का texture कुछ इस तरह का हो जाएगा चलिए अब मैंने यहाँ पर ले लिए एक थाली और उपर रख दिए एक चलनी तो इस तरह बड़े होल वाली हमें चलनी चाहिए बहुत बड़े भी नी और बहुत चूटे भी नी मिडियम होल वाली चलनी हमें लेनी है और अब यह धाबा दिया हुआ आटा हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे बराबर से चान लेंगे तो आप डाइरेक चानोगे तो नहीं निकलेगा आटा लेकिन इस सारा हाथ से आप प्रेस करके इसे चानोगे तो सारा आटा अच्छे से चन जाएगा और आप यहाँ पे देख सकते हो कि एकदम दानेदार आटा हमें मिल गया है तो मौनथार बनाने के लिए यह एकदम परफेक्ट टेक्शर है चलिये अब यहाँ पे मैंने ले ली है एक मोटे तले वाली कड़ाई कड़ाई को मैंने गरम करने के लिए रख दिया है और अब कड़ाय में डालेंगे 1 कप गी, मतलब कि 1 कप पूराणी डालेंगे, आधा कप गी हम डालेंगे और आधा हम बचा लेंगे और अब ये जो आठा है उसे डाल देंगे गी के अंदर और इकदम low flame पे हमें इसे भूनना है आटे को भूनने में हमें बिल्कुल भी जल्दबाजे नहीं करनी है इसे हमें आराम से भूनना है अगर आप medium flame पे या फिर high flame पे इसे भूनोंगे तो आटा हमारा जल जाएगा और कच्छा रह जाएगा तो एकदम low flame पे हमें इसे भूनना है 2-3 मिर्ट भूनने के बाद इसके अंदर हम थोड़ा गी एड़ करेंगे और वापस से 2-3 मिर्ट भूनेंगे और वापस से जो बचा हुआ गी है वो हम एड़ कर देंगे और इसे हम भूननेंगे तो तकरिबान इसे हमें 9-10 मिर्ट तक एकदम low flame पे अच्छे से भून लेना है जब तक कि आटे का कलर थोड़ा सा चेंज ना होने लगे और आटे में से अच्छे सी खुश भूना आने लगे तो आप यहां पे देख सकते हो कि आटे का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है तो अब इस स्टेज पे इसके अंदर हम एड़ करेंगे मावा तो यह मावा मैंने घर पे बनाया है मैंने 500 ग्राम दूट से इसे बनाया है इसके अंदर मैंने शुगर एड नहीं की है खाली मैंने दूद को जला लिया है और ये मावा बना लिया है मावा डालने के बाद 2-3 मिट हमें और इसे बुनना है 2-3 मिट के बाद आप देख सकते हो कि आटे में बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है तो गैस की फ्लेम को हम आफ कर लेंगे और ये जो खड़ाई है उसे हम नीचे उतार लेंगे नीचे उतारने के बाद हमें 1-2 मिट इसे चलाना है क्योंकि कड़ाई एकदम गरम है तो आटा नीचे से जलने ना लगे इसलिए हमें 1-2 मिट से चला लेना है चलिए अब एक और कड़ाई मैंने ले ली है उसमें डाल दी है थ्रिपोर्ट कप चीनी और आधा कप मैंने इसके अंदर डाल दिया है पानी अब हम बनाएंगे चाशनी तो चाशनी हमें मीडियम फ्लेम पे बनानी है तो चाशनी मैंने रख दी है पकने के लिए और अब यहा और इसे हम पीस लेंगे मालब कि कूट लेंगे तो यह देखे एकदम फाइन पाऊडर बन गया है बीच में हम चाशनी को भी देखते रहेंगे और अब यहां पर मैंने ले लिया है एक जाइफल और इस तरह के ग्रेटर से मैंने इसे ग्रेड कर लिया है थोड़ा सा ही हम ग्र से इसे चेक किया है तो तार बन रही है लेकिन थोड़ी सी पतली बन रही है और थोड़ी सी पतली बन रही है करते हो जैफर और इलाइसीड़ी का पाउडर भी डाल देंगे और अच्छे से चाष्नी को तो mix कर लेंगे और अब रहल प्रश्ण को तूरंध ही हम डाल देंगे पुने हुए आटे के अंदर अब इसे फटाफट से हमें mix कर लेना है mix करते ही यह जो mixer है वो थोड़ा-थोड़ा गाड़ा होने लगेगा दिरे-दिरे गाड़ा होने लगेगा तो चली अब फटा-फट से ले लेते हैं एक थाली और यह जो मिक्षर है उसे डाल देंगे थाली में थाली को हमें ग्रिस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अल्रेडी मौन थाल में बहुत सारा गी है तो यह बिल्कुल भी निचे से नहीं चिपकेगा और इस तरह तावेता की हैल से मैंने इसे अच्छे से फैला लिया है तो आप चाहो तो कटोरी से भी इसे फैला सकते हो तो यह दिखिए एकदम एवन हमें इसे कर लेना है तो चली अब बारिक चॉप किये हुए ड्राइफूट से इसे गानिश कर लेते हैं हमारे यहां मौन थाल को चारोरी से गानिश करते हैं लेकिन चारोरी का टेस्ट मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो मैंने इसे ड्राइफूट से गानिश कर लिया है चले अब इसमें कट लगा लेते हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें कट लगा सकते हो बड़े चोटे तो ये लीजे मौन्थाल एकदम रेडी है इसे बनाने में मुझे बहुत ही डल लग रहा था मुझे लग रहा था कि ये अच्छे से सैट नहीं होगा लेकिन मौन्थाल बहुत ही बढ़िया बना था बहुत ही सॉफ्ट बना था और टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया था तो अगर आपको आज कि ये मौन्थाल की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजे और चैनल पे नवे तो सिस्क्राइब मिलते हैं जल्दी नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई जैशी करशना